जाद तक साड़े अंदर बबेक नहीं पैदा होंदी असी साचते चूठ दा नितारा नहीं कर सकते हुन बानी वीच बोट थावां दे उत्ते ग्यान दी गल किती गई है अख्या ग्यान खंड में ग्यान परचंड तिथे नाद विनोद कोड अनांद एक ग्यान ओ नहीं है जि असी आम तोरते knowledge समझी बैठे हैं जड़ा बानी वीच ग्यान है ओ परमात्मा दा ग्यान है परमात्मा दा अन्बव है परमात्मा दी महसूसियत है जिदो साड़े हिर्दे तल्द वीच परगट हो जानी है सचता पर जानिये जहां रिदे सच्चा होई जिस दिन ए सच्चा ओ प्रभू अंदर वस जान दा है उन देखो असी जब जिस है विच भी पहली जड़ी गल है ओ तरम खांड है उस तो बाद ग्यान है फिर सरम है पर सरम दे विच होंदा की है उत्थे साड़ी सुर्थ कड़ी जान दी है उत्थे कड़ी सुर्थ मात्त मन बुद्ध मन मनीख साड़ी इंटेलिजेंच बुद्ध साड़ी विज्डम यह ओ था है जदों सुर्थ दे विच शबद आउंद है कड़िये शबद सची टकसाल जिनको नदर करम तिनकार नानक नदरी नदर निहाल फिर उस तो बाद करम है बक्षिश ते अखीर दे विच साच्य है कि साच्य अ असे इंद्रिया नहीं वेक सकते इंद्रिया रहे असी जो कुछ देख देयां वह सरफ फैक्ट्वल इनफर्मेशन भी है वह सरफ फैक्ट तक पहुंच देयां पर उस नों भी वेरिफाई करना पहन दा है दे वेरिफाइबल इवेंट जड़ने बार बार असी कर सके असी व वो सदे हिर्दे दे विच होंदी है, वो किसे ज्ञान इंदरी रही नहीं हो सकती, वो केवल अंतह करंदे विच हो सकती है, फिर सच भी दो तरह अंदा है, एक है relative truth, एक है absolute truth, एक है सापेखिक सच, एक है अपेखिक सच, असे उसना थोड़ा जिना, कि इस दिस्दे संसार दे अंदर, जितना ए संसार है, इस दा वास्तविक सच की है, ए जग सच्चे की है कोठडी, सच्चे का विच्वास, पाव ए जड़ा जगत संसार दिस्दा मिथ्या नहीं है सच्चा, सच्चे दी कोठडी है, इस विच सच्चा वस्दा है, वो चाहे ता इसनों फना करता है, ज स्रीड डिश्दाता है पर वास्त वी जह सच नहीं एदे अंदर कोई अध्रिस्ट चीज है जड़ी सच है इस वीच पाव हर एक दे हिर दे अंदर सच वस्द है इसे करके हिर दे अंदर सच दी लो चय कुई गाल करो और दो भाई मो आहले में कन्विंस्ट नहीं है। आह मनों अफीयल नहीं कर रहा है ओ केड़ी चीजले डिशने अफील नहीं कर दी सΑड़े हिर्दे वीच बैठा जड़ा साज्दा चान हर्वेले तोल है कि जोगल मैं वेख रहे हैं जोगल मैं परसीव कर रहे हैं एक तो किन ठीक है ते तो अनू acceptance ओदें हों दी है जदों तो अड़े अंदरों दी जड़ा तो अड़ा अंता करना है वो पूरी तरह कन्विंस्ट हो जाए ओदों असी समय दें कि साच है साच तां पर जानी है जहां रिदे सच्चा होए पर आम तोरते हुम्दा की है असी जड़ी गाल सुन दें हैं असी अपनी जो गाल समझी होई है असी उसे नू साच बननी बैठें असी जो कुछ इवन साठी उपीनिय नही ते असी उसनों भी फैक्ट मान लेने हैं जड़ी उपीनियन उपीनियन है मैं थोड़ी जिन्नी आप जिन्नों एक अग्जाम्पल देना कदी अदालत दे विच तुसी जे रियल्टी विच जाओ या किसे सीरियल दे विच अदालत नों वेख लो जदों ओ फैसला देन लग करता है पहला दे सुने आई कोई भी कंप्लेंट आंदी है ओ जिरहा होंदी है कंप्लेंट भाई है अक्सेप्टेबल है कि नहीं है उस तो बाद फिर इविडेंस गवाह पोगता आई जान देने उस तो बाद फिर वकील बहस करते ने ते अखीर ले दिन जज अपना फैसला सुना दा है पर हर हीरिंग टे जज की कहन दा है कि हाले फैसले नहीं होया हाले ये स्टेज है नोबडी विल इसकस आफॉट इस तेंग्ज पर जदो फैसला होन लगदा है ते फैसला होन विले जज जड़ा है एक गल ओपनिंग संटेंस केंदा है ओन दी बेसिज आफ फेक्ट्स प्रेडूस्ट एंड इस्टेबलिस्ट इन दिस कोर्ट आई हेर बाई कन्क्लूट ओन दी बेसिज आफ फेक्ट्स वो साच नहीं केंदा गवाहा दे द्वारा दित्ती गई गवाई दे अधारते जड़े तथ अधालते सामने पेश होए ने औना तथा ते अधारत मैं ए फैसला देन लगा देखो एकंडिशनल है कल नो कोई नमे तथ आजान देन दित्ता होया फैसला उल्टाया जा सकता है होई होई सजा माफ हो सकती है तेजेड़े बंदे नो छोड़ देता जाए उनो दुबारा करिफ़तार कीता जा सकता है जे नमे तत्त आ जानतां पाव किन ना सस्पेंडिक डिसीजन होंदा है जजदा मिन्या साल दो साल तिन साल पांच साल है थे दसदा साल भी लग जान देने फैसला नहीं होंदा पर जजद पूरा अगले नहीं मोका दे है कि जिनने फैक्ट्स ने वो प्रोड्यूस कीते जा सकन ते फिर एक कंडिशनल है कि आणवाले समय विच जेकर कोई नवें ताथ आ जान ते फैसला बदलियां भी जा सकता है जूरिस्पृडेंट्स जड़ा अदालत दा जड़ा कारज ह है ओ दी कारवाई दा तरीक है पर असी अपनी जिन्दगी वीच वेखिये असी माडी दी नहीं कोई कटना वेखिये सारे तथ साड़े कोल नहीं असी का नहीं सच है है वी इमेज़ेटली जंप टू दी कंक्लूजन जदकी सानु रिफ्रें करन दी लोड है सानु इस पक्ष हो थोड़ा जया अपने डिसीजन उसस्पेंड करन दी लोड है असी जिन्दगी दे अंदर हाले कोई चीज वेखिय नहीं तुसी जिन्नी साड़ी दुनिया भी पड़ाई है ओ दे अंदर कौनून हुंदे ने लास हुंदे ने थियोरी हुंदिया ने फिर हाइपोतेसिस पर सच किद्रे नहीं हुंदा जदो लावी हुंदा है ते हो कहांदे है इत है इस्ट थीस मेनि अनॉमिलीस की एला इना कंडिशन दे वीचे नॉर्मल कंडिशन दे वीच आएगा पर जदो खास कंडिशन दे वीच ऐस तो बदल भी सकद आ है साड़े शरीर दे अंदर जिवें असी मंदेयां साड़ी चेतन अवस्था है, साड़ी अर्ध चेतन अवस्था है, साड़ी अचेत अवस्था है ते बहुत वारी चतन होआंगे ते गलनू समझ सकांगे ते अचेत नहीं पर बहुत सारा सा डे अंदर है पर ओ भी साच है अचेत भी साच है अर्ध चेतन भी साच है चेतन भी साच है ते असी अक्सपेक्ट कर देयां कि अच्छन चेत भी कुछ हो जाए कुछ ऐसी चीज हो जाए संता महात्मा दे पास जाने हां किस वास्ते जाने हां बही संत जी कोई मारो ना रेख विछ मेख साड़े लॉजिकली कुछ नहीं ऐसी प्रापत कर सके ते हुण ओना दे कोल बेंती करवाने हां बही कुछ अचन चेत भी हो जाए पामे होए चेत पामे होए अचेत पामे अचन चेत होए सारा कुछ कुछ भी अननेचुरल नहीं जो कुछ होंदा परमात्मा दी मर्जी दे नाल होंदा है ते असी जे ओठो तकन पोंचना है ता ए विश्वाश रखिए कि इस संसार से बिच जो कुछ भी होएगा उस जो जो थिर है सदा थिर इस संसार बिच है सदा थिर जो मेरे सरीर दे अंदर है जड़ा अंतिश्करन दे विच है ना दोहाँ दे विच जदो मैंनो कोई मुगालता नहीं हुएंगा जदो मेरा साच अंदरला साच त्यज़ा बहर दा साच जा हो एक मिध हो जान ता मैं समझांगा कि सक्छे तेरे खांड़ सचे भ्ह मंद सचे तेरे लो सच्चे आकार सब कुछ सच्चा है क्योंकि इस विच तुम वस रहा है असी लोजिकली वद तो वद तथ तक पूंच सकते हैं सच तक नहीं तथ तो सच तक दी यात्रा लोजिकल नहीं है ए सानु अंदरों महसूसियत दी यात्रा है जिन्हें फिलासफर्स ने वो इनादे अदार होते ही एक कोशिश कर देने अपना ठियोरीज लास बनां दी पर फिर ओ जितने भी ने ओ सारे दे सारे मनुक्खी तरदद ने मनुक्खी यतन ने ये असली सच नो पहचानना चाउने या इस सरीर तो बाद की है वो असी भी नहीं जान दे है साइंटिस्ट भी नहीं जान दे है पर वो जान देने वो अनभव वाले जान देने जिन्ना दे अंदर आत्म अनभव दी जाग लगी है ते जिन्ना दे अंदर वो आत्म दी जाग लगी है वो ही समझनगे कि गुर्णानक जिस फिले गल केंदे सच्चडा सो साहिब सच्च तपावस सच्चडा न्याउग करेग मसोला सच्चडा सो साहिब सच्च तपावस तपावस केंदे न्याकारी सच्चडा सो साहिब ओ साहिब सच्चा है आप सचड़ा सो सहब सचत पावस ओदा जड़ा नया है ओवी पूरी तरह सच्चा है असी समझ देयां कि शैद है गल गलत हो गई है ए दुन्यावी फैसला गलत हो गया परमात्मा ते वेखदे ते वेखदेयां जिनिया कहानियां पढ़ लो जिनना असी लिट्रेचर पर लो हुन्दी अखीर विच सचती जेता है फिर असी समझ देयां हाँ रब है रब ने हुन्या कीता है क्या जान दे कि जड़ा रबदा नया है वो क्यों हो जी है कहन दे इनकी बिलकुल रबदी चक्की एनी चल दी है पर कहन दे कि बड़ा महीन पीस्ती है क्यों? उन्हें नयाब पूरा करना है बहुती वारी असी समझ दे नाल होंदा है भई यह थे बड़े चंगे काम करन वाला सी यह दा बड़ा पाठ पूजा करन वाला सी यह दे नाल है क्यों हो गया भई दुनिया दे विच जो कुछ होंदा है चिंता ताकी कीजिए जो अन्होनी होए अन्होनी तो कुछ होंदा ही नहीं इस संसार दे विच ते असी समझ दे यहां पता नहीं क्यों असी मन्नी में ठे यहां मान दे विच कि असी शैद नहीं मरना साथे माँ बापने मेशा साथे नाल रहने ते उनु पता है ना ते बच्चे ने उने चले जाने के बजूर्ग ने जाने बजूर्ग दे हुंदियां पिता दे हुंदियां शेयर तीने पहले चले जाने बच्चे ने पहला चले जाने जो मरन लिखाए मंडल में आए असी आया इस संसार वेच मरन लिखा के आया ते जे आनू साच मन लेए पहला मरन कबूल जीवन की छड़ आंस हो सबन की रहन का तो आओ हमारे पास साच तक पुजन दे लेए सारे तो पहले जड़ी शर्त है ओ एह है कि पहला अपना मरन कबूल लेए जदो मरन कबूल कर लांगे ता साच दी यातरा दे अपना पैर रखांगे नहीं दे असी क्योंकि इस जीवन दे साच नो जात तक नहीं पकड़ दे ततक असी ठेड़ी खावांगे साड़ी अपनी हो मैं कि हाँ मैं मेरा अस्तित्व जड़ी मेरी होंद एता थिर रहन वाली है ते बस एत्थों ही असी साच पाऊंगे के वे साच पाऊंगे पहली शर्थ के असी जीवन दे साच नो पाव मोत नो कबूल ले ता साच दी यातरा दे तुरना शुरू करांगे ते इस द्यातरा तक पहुंचन दे ले उन पाथ्षा जड़ी काल केंदे ने कि सचों औरे सब को ऊपर साच अचार उन बानी दे विच एक उंकार सत नाम सत थिर रहन वाला जिदी होंद है जड़ा अग्जिस्ट करदा है जड़ा साच मुच है उन्हें तेरे कोई मुगालता नहीं असी आम तो उरते कहने हां किसे चीजनों साइन असी जड़ो कोई चीज प्रूफ करने लग दे हां जब मैत्समेटिक किसे कोई सवाल करना होंदा है असी कहने हां लेट उस पोज दी वेल्यू आफ इंट्रेस्ट इस एक्स ते सवाल शुड़ो करते हैं असी सब तो पहलो सब पोजीशन लेने हां पर बाणी शुरू इत्थों दिया है कि ए मन लाय कि रभ है जे ए मन ने आगा तो का लकर तो ओरनी है नही तो नहीप तो नहीं तो जिस दिन मनुख ने ए पहचान लेआ ए पका कर लेया ए दृड़ कर लेए यहरा साच मुझ है अगों देखे, पिछों देखे, तुझ ते कहां छिपावे ते फिर मुनुख कोलों जे ए मैसूस है कि अगों भी देखता है, पिछों भी देखता है ते फिर मुनुख कोलों कोई गलत कम नहीं होएगा गलत ओदों ही करता है मैंनो कोई नहीं देख रहे है ए ए कोई वेखदा पर चुप करके कर ला है बच्चे नू भी कहने है चल मैं पापा नू नहीं दे सांगी उन असी बच्चे नू पहले ही कह देने हैं असी परमोट कर दे हैं पर जिस दिन ए तार्लियां हिर दे दे अंदर कि ओ साच मुझ है ते सच्यार बढ़न दी यातरा शिरू होईगी किव सच्यारा होईया है किव कूडे तुटे पाल हुकम रजाई चलना नानक लिख्या नाल उस प्रभू दे हुकम नू पच्छानी है जड़ा सा डे नाल आया है इस सरीर दे नाल आया हर मनुख दे मन बुद्ध दे उत्ते ते उत्व तक पॉंचन दे लई तरम पाव अपने फरज नू निबह परमात्मा दी होंद दह ऐसास पाव दे साड़ी हुर्दे विचो दा ग्यान दा चानन आ जाए ते फिर साड़ी सुर्थ कड़ी जाए शरम खंड की बानी रूब तिथे कार्ट कड़ी ये बहुत अनू ताकियां गलां कथियां ना जाए ये को कहें पिछे पश्टाए तिथे कड़िये सुर्थ मात्मान बुद ते किदे नाल कड़ी जानी है कड़िये शब्द सची तकसाल को कि अखिरली पोड़ी दे विच उननाने पूरी डटेल फिर दे दिती एना पंजां खंडां दी ते क करम खंड की बानी जो ओधी बक्षिश दे नाल ही मुनुक सच नाल जुड़ सकते और सच खंड वसे निरंकार करकर विखे नदर नहाल जब जी से पूरी बानी सच तो शुरू हुंदी रबदी हों तो शुरू हुंदी सच्यार बणन तक ते मुनुक नु सच्यार पद तक ले जान वाली गल है तो जड़ा सच बानी विच दसाराया गया है उस तो पाव है ओ परमसत ओ हूंद जड़ी हमेशा तिर रहन वाली है ए पहाड ए नदियां ए कुदरत ए सूरज ए चंद ए तारे बिनस जान वाले ने एना नुख एना दे थले एना ए उस परमात्मा जिस से अधार दे खड़े ने, जिस प्रिंसिपल्स दे उते, ए सारी कहनात खलोती है, वो जड़ा अंदर ला अद्रिस्ट सच है, जिन्हों असी अपेखिक सच कहने हैं, सपेखिक है कि एथे जे कर चानन है, एस और आडिटोरिम दे पिछले पास है, ओना चानन नहीं है, रात तुनों भी ऐसी कहने हैं, कि हनेर है, पर जो दो तुसी एक दो मिंट अखा बंद कर लो, फिर खोलो दे तानूल नजर आंदा है, नहीं है, मेरा बेड़ है, ए दिवार है, हलका हलका चानन उत्थे भी है, पर कर तो बाहर आ जाओ तो तो तानू किना चानन नजर आएगा सो एस अपेखिक साच है, साधियां इंद्रियामा दा साच है, पर अपेखिक साच है, जड़ा केवल अंदर दी द्रिस्टी नालसी पचान देयां, बानी उस दी गाल कर दी है, कि ओ साच जड़ा सदीवी है, जड़ा सदा थिर है, साध्डे अंदर भी है, पर उस तक पोंच दे लेई असी लोजिकली नहीं ज्यान ए साड़ा साड़ियां इंद्रियामियां इसनों जरूर सहता कर दियां ने पर ओदों जदों साड़े अंतिश करन देविश साच वास जाए साड़ी जड़े अंतर यामता है ओजदों साच शबद दे नाल जुड़ जाए ते असी उस सा जड़ा है ओ हो में नु मार दे हो में मारं दे नाल सा डे जड़े ग्यान दे जड़े चक्षू ने अंदर दे चक्षू ओ खुल दे ने तैसी सच तक पहुंच देयां खिमा दे जड़े चक्षू खूँखी शैद में पूरा नयाना कर सक्या हूँआ बहुत बहुत कोई वद कटा की खिमा करनी वाहिगर जी का खल्चा वाहिगर दनवाद प्रिंसिपल सर साच्च दे संकलप दी गालकारे सन और बड़ी खुबसूरत लाइन गुर्बानी दी प् के ट्रुथ इस अबाव एवरिथिंग, ट्रुच्टर इस अबाव आल पर नाल गुर्बानी वेच एक वार्निंग वी दित्ती है ना के आख्खान ओखा और ये सारे लेक्चर वेच प्रिंसिपल सर जेडी गाल कारे सन ये परमात्मा दी जेडी गाल वार वार सी समजन दी क कोशिश का रहे सी, एक बड़ी खुबसूरत कहावत है के बंदे ने राबनों पुछे है सी ना के वाट इस दिफरेंस बेट्विए लाव और माई लव, तेरे प्यार ते मेरे प्यार इच की फरक है, ते राबन ने जवाव दित्ता है के बर्ड इन केज इस ये लाव, के ए प्यार है, ए बड़ इस प्लाइंग इन स्काई इस माई लव, जड़ा ए अकाश विच युनिवर्स हीच जिनने परिंदे चाल रहे ने मेरा प्यार है, सच चा है, इस सच नो असी मनी है, इदे पिछे बड़ी बड़ी फिलोसफी है, इस गाल नो असा नो मनना पेगा, के द उनिया साच है, यह सारी डवरिष्टी जड़ी रबने बनाई है, इस नो असी सविकार करी है, जड़ी उसी करदे नहीं, तू हिंदू है, तू मुसलमान है, तू ईसाही है, तू जट है, तू बाप थैं तू यह हैं, वह हैं जो साड़ी सोसाइटी दे विच अज हो रहे है ये रब्दी creation मन के रब्दी creation दी सच नू मन के जट्था कसी अपने जीवन दे वेच नहीं आवाँगे डक्सप्रेस साब ने प्रिंसिपल सार ने गाल की थी के सूरज, चांद, हवा, बनस्पती, प्रिंद, पशु, पक्षी इस सारे दे सारे रब्दी life form ने इसनों असी सविकार करिये और बड़ा ज़रूरी है कि जट तक इसी नहीं सविकार नहीं करांगे कि रब्दा जड़ा अहसास है उसनों समझिए अक्सर ज़सी कहने हैं रब्दा नू अपने आप दे जड़े पहले जड़ी है रहां सच्चे हुए कहने नहीं कि जमें जमें आज स्थे रहे जयं या ते सच्चे मत cinny में अससी जिन्दगी दे होर करीब आ जन्दी या बड़ी प्रारी प्यारी कृटेशन है हो कहन दा है कि what is the difference between truth and lie, तो हो कहन दा है कि truth is debit card, pay first, enjoy later, lie is a credit card, enjoy first and pay later, सम्झेंदी गाल है, तो कहन देना अकसर के जेड़े राबदे बंदे होंदेने, जेड़े राबदी होंदा इसास करदा है, फकीर होंदेने, उन्हों फकीर कहन देने, अकसर हो सच्चे होंदेने, तो पंजाबी दी एक बड़ी कहावत है, वो कहन दा है कि पाटी जेव फकीर दी, विच्चोंटे या रब कि सच्चे बंदे दिजे विचीना रब है तो ए छुटिया छुटिया चीजा ने एक जपानी का हावत है वो कहें दिन के कीप ए गार्डन ट्री इन यूर हाट बर्ड विल अटोमेटिकली कम कि तुसी अपना दिल सच्चा रखो लोग तो अड़े कोल तो नूँ प्यार करन लिया आंगे तो अड़े कोल आंगे तो ए साड़ा अजदा जड़ा लेक्चर है कि जद तक आसी इस रब दी जेडि इस पूरी क्रियेशन है इस नो नी समाई दे इस दी क्रियेशन नो सविकार नी कर दे ततक जिन्ने साधे परवारा दे विच खलेश ने सुसाइटी विच ने या पूरे दुनिया विच असी देख दिया ततक नहीं जा सकते तो एस साच दा संकल्ब है, होन टी ब्रेक है जी, टी ब्रेक तो बात है जी फिर मिल लागे जी